सब्सक्राइब बढ़ाए गया जरकांट्राइटी तो एलेक्सान हुए तब लगी तेरों नवेंबर खोई 20 नवेंबर और 23 नवेंबर दो ओकोईटा सरकार बिनकना उनारिया बुन बुझे लंदरिया से बुन आन्यंदरिया अधर ठीक गया ओकोईदो हाँ लेटी पड़ा विधान सबाग होई तो ओकोईटा निताई तिंगू बड़ा क्रांट है ओकोईदो नितुम हुई कांता है और उनी नहां नोका पड़ा एकना जे लिटी पड़ा विधान सबाग होई उनी टिकेट बखोव मादिया अधर चिदा बखोव मादिया आपे नुवा विडियो रे एह खोईए मुचे हभी धान्तवन पर और उनी नहां नितो अटी केजा के रगाओव ना मने जे एमें प चलिका मोन मिता काना उनका पहए का प्या अब नी तो उना जाएगार है नीतो हेमलाल गुर्मो को इमादिया टिकर्ट अधर कोई दो दिनस को उखवादा विल्याम दिनस माराण नें हां उन्हें अडिकाना है अडिस कना रंगाओ कना है छेक कुन हाँ अलए कना अपने नोग बीडियो बिनने तापते न्यलता पून पे अधिक यां उन्हां बीडियो की ना से अब न्यलका लगी राज के मुखमंत्री माननी हमन स्वरंजी से परिवार में हम लोग ये परिवार में हैं उनको अपना गार्जन मांते हैं और उनहीं से जनना चाह रहा हैं कि वो अपने परिवार में भावी को टिकट देंगे अपने लड़ेंगे मेरे परम भाईया बसंत भाईया को भी टिकट दे दिए मेरे पिताजी मा पिताजी जो लिटी पड़ा विधान सबा को सीच के रखा था आज तक और मेरे पिताजी स्वर्ग साइमन मरंडी जी जो जारकन्द मुक्ती मोचा के सबसे पहले विधायक रहे हैं और मेरे पिता जी स्वर्ग साइमन मरंडी जी जो हमन स्वरण जी के हमन्त भहिया के पिता जी वीर सीवु स्वरण जी जो मेरे पिता तुल्य है उनको राजनिती में नीम्रा से उठा करके दुंका लेखे आ है कि और यह 77-75 की बात है मेरे पिताजी एस पी कॉलेज दुंका में पढ़ा करते थे उसमें बिजय सिंग जी उनके साथ थे और तमाम साथ ही उनके साथ ते जो कह स्थी कॉलेज नंबर वन में गुरु जी को इसलिए रखा गया था क्योंकि दुंका में पूरा बिरोध हुआ थ स्वर्ग साइमन मरंडी जी जो सीबू स्वर्ण जी का साथ दिये उनके परिवार का साथ दिये स्वर्ण जी आपके पिता जी को ड्रामगर निम्रा से धुंका ले जाने वाले कौन है स्वर्ग साइमन मरंडी जी है वहाँ पर उनको टिकट दे करके खड़ा किये और उन्होंन अगर आपको दुख था, कोई प्रब्लम था तो हमको बुला सकते थे, पुछते कि क्या प्रब्लम था या तुमको टिकट नहीं देंगे, काहे नहीं देंगे किस परिवार में दिक्कत नहीं होता है जी यह पाटी में दिक्कत नहीं है जो पाटी सिर्फ हमान स्वरंजी के पिता जी वीर सिबु स्वरंजी ने बनाए है अखेले उसमें सबसे बड़ा भूमे का है स्वर्ग साइमेन मरंडी जी का पूरा इतिहास चांता है पूरा देश जामता है इस बात को तो इसका मतलब आप हम लोग जैसा जो पुराना आदमी का बेटा लोग हैं पुत्र लोग हैं उसको लात मारगे धिरे धिरे बाहर निकाल हैं बुद्धी से और अपना परिवार को कभजा करवा रहा हैं पाटी में यह गलत बात है ठीक है अप नलीन स्व प्राइन चचा के घर में हुआ था और उसमें सिर्फ एक मात्र विधायक थे स्वर्गे साइमन मरंडी जी जारकन मुक्ति मर्चा में कोई नहीं था इतियाज गवा है जी लेकिन ठीक है अब आप बोलिएगा कि हमें एगो का पुत्र को दिये और नहीं दिये का है नहीं सब को देते हैं सब को हक है जारकन मुक्ति मुर्चा जो सब को मिल करके जारकन मुक्ति मुर्चा बनाया है हम तो उनहीं से जवाब चाहते है कि कौन दलाल के चक्कर में हमरा टिकट्थो काट दिये और जारकन मुक्ति मुर्चा में दलाल का जमावड़ा हो गया है जमावडा हो गया है धीरे धीरे जारकन मुक्ति मुर्चा ठीक है गट बंधन कर रहे हैं तो जीत रहा है लोग अकेले लड़के देखे ना जारकन मुक्ति मुर्चा बहुमत नहीं ला पाएगा हम तो जीतेंगे हुजूर लिटी पड़ा विधान सवा से लेकिन जीज दिन जीते और आपको एक विधाय का कमी हुआ हुआ हुजूर तो किस मुझ से हम से मदद मांगिएगा एही ठो हम भी देखना चाहते हैं हमेरे बड़े भाईया हैं हमंत्विया आपको दिल से संवान करता हैं बसंद्भिया को भी संवान करता हैं बताइए आप टिकट मेरा काहे काट रहे हुआ हम तो जानना चाहते हैं आरे आप आप काहे काटे पूरा परिवार लोग मैंने आफी का खांदान लड़ेगा हम लोग नहीं लड़ेंगे आफी का फैमली लड़ेगा हम लोग नहीं लड़ेंगे हम लोग कभी तो पिता जी लोग पाटी बनाया है जी मार खाया है लाठी खाया है जेल खटा है टॉर्चर हुआ है इस दिन के लिए कि खली आफे का खांदान लड़ेगा, बाकि कोई खांदान का पुत्र लोग नहीं लड़ेगा इस तो गलत बात है ना, हम सिर्फ जानना चाहते हैं कि आप काहे के लिए हमको मेरा टिकट काटे हमको बुलाते भाई, बैठाते, अरे कोई गलती किया है तो कान पकर के दोगों जापड़ दे देते हैं अरे भाई, बड़े भाईया आपका हाथ बनता है आप बैक डोर से मेरा टिकट काट देते हैं क्या अकेले आप पिका खंदान पाटी बनाया है, हम लोग का खंदान कुछ नहीं किया है मैंने आप पाती का अधियक्ष बन गये तो सब का काटे जा रहे हैं पुराना आदमें इटो गलत बात है हम अभी भी बहुत सम्मान करते हैं इजद देते हैं अपने बड़े भाईया को क्योंकि मेरे गारजैन है जील हम तो यही जैनने चाहते हैं कि आप टिकट को 15-20 साल से गाली दे रहा है कैसे देखते हैं इसे आप कैसे देखेंगे जैसे देखा जाता है वैसे देख रहे हैं आप लोग भी बार-बार आप लोग के बीच में बोलें कि हम एक पार्टी के सिपाई हैं और पार्टी का कप्तान हम को जहां बोलेगा लडने के लिए हम वही के लिए तैयार हैं लिटी पड़ा की जनता को तो सबसे ज़्यादा हम धन्यवाद कहेंगे उनी लोगों के प्रियास के बदोलत लगता है हमको टिकट मिला है